Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं Correlation Coefficient का कैलकुलेशन कैसे किया जाता है। तो सबसे पहले हम लोग को जानना पड़ेगा प्रॉपर्टीज ऑफ Correlation Coefficient क्या है। तो यहाँ पे देखिए स्मॉल आर लिखा हुआ है, जो कि स्मॉल आर का मतलब क्या है, सिंबल ऑफ Correlation Coefficient. तो नंबर वन पॉइंट देखिए क्या लिखा हुआ है, if the sign R is positive the variables x and y are positively correlated, and if the sign is negative they are negatively correlated. Number two point क्या है इसमें, the value of r varies between negative one and positive one. तो अभी हम लोग जानेंगे Correlation Coefficient का फॉर्मूला क्या है। तो ये जो फॉर्मूला देख रहे हैं ये फॉर्मूला किसने दिया है, karlpearson। ओके, तो यहाँ पे देखिए आर जो कि Correlation Coefficient का सिंबल है, इसमें देखिए समेशन एक्स वाई, समेशन का मतलब है total, minus summation x summation y divided by n, फिर इसको डिवाइड करना पड़ेगा root over summation x square minus summation x whole square divided by n. फिर यहाँ पे देखिए root over summation y square summation y whole square divided by n. ठीक है, ये हो गया फॉर्मूला Correlation Coefficient का। तो अभी हम लोग क्या देखेंगे, डाटा Correlation Coefficient का। तो यहाँ पे देखिए टू वेरिएबल्स दिया रहेगा क्वेश्चन में, number one variable x, number two variable y. तो हम लोग क्या करेंगे अभी फॉर्मूला की मदद से, तो यहाँ पे फॉर्मूला को देखिए क्या है इसमें, summation x square summation y square है, इसके बाद समेशन एक्स वाई। तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे देखिए पहले कॉलम हम लोग क्या करेंगे एक्स स्क्वायर, तो ये जो देख रहे हैं आप टू, टू को हम लोग स्क्वायर निकालेंगे और यहाँ पे लिखेंगे, जो कि टू का स्क्वायर हो गया फोर, थ्री का हो गया नाइन, फाइव का ट्वेंटी फाइव, वन का वन, सिक्स का थर्टी सिक्स, फाइव का ट्वेंटी फाइव और टू का फोर, ये हो गया एक्स स्क्वायर। फिर इसके बाद नेक्स्ट कॉलम क्या बनाएंगे, वाई स्क्वायर। तो फिर से यहाँ पे देखिए थ्री का स्क्वायर कितना हुआ नाइन, टू का स्क्वायर फोर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, टू का स्क्वायर फोर, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स। इसके बाद फिर हम लोग क्या करेंगे, एक्स वाई का एक कॉलम बनाएंगे। तो ये जो एक्स और वाई दोनों को हम लोग इंटू करेंगे, two into three six, three into two six, five into four twenty, one into two two, six into five thirty, five into four twenty, two into six twelve. अभी अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला यहाँ पे क्या है देखिए, summation x square, summation y square, summation x y, summation x, summation y. तो सबको हम लोग क्या करेंगे, टोटल करेंगे, जो कि समेशन है इसलिए हम लोग सबको टोटल करेंगे। पहले समेशन एक्स टोटल करेंगे, समेशन वाई का टोटल, समेशन एक्स स्क्वायर का टोटल, समेशन वाई स्क्वायर का टोटल, समेशन एक्स वाई का टोटल करेंगे।
सबको समेशन करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, अकॉर्डिंग टू फार्मूला जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए समेशन एक्स वाई पहले, तो यहाँ पे हम लोग समेशन एक्स वाई का वैल्यू कितना है 96, तो समेशन एक्स वाई की जगह हम लोग 96 लिखेंगे। फिर इसके बाद फॉर्मूला में देखिए क्या है समेशन एक्स, तो यहाँ पे हम लोग समेशन एक्स 24 वैल्यू है, यहाँ पे 24 लिखेंगे। इसके बाद फिर समेशन वाई इंटू क्या करेंगे, समेशन वाई का वैल्यू कितना है 26 इंटू 26 करेंगे। और टोटल नंबर जो कि एन, एन का मतलब हो गया टोटल नंबर, तो यहाँ पे टोटल नंबर कितना है 1 2 3 4 5 6 7, तो यहाँ पे एन की जगह हम लोग क्या लिखेंगे 7। फिर इसके बाद समेशन एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे देखिए समेशन एक्स स्क्वायर का वैल्यू कितना है 104, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे 104। फिर इसके बाद समेशन एक्स होल स्क्वायर, तो हम लोग क्या ये लेंगे समेशन एक्स का वैल्यू 24, यहाँ पे 24 लिखेंगे और इसको होल स्क्वायर करेंगे। फिर इसके बाद एन है, एन के जगह हम लोग क्या लिखेंगे 7। फिर इसके बाद यहाँ पे देखिए समेशन वाई स्क्वायर, तो यहाँ पे समेशन एक्स वाई स्क्वायर का वैल्यू कितना है 110, तो हम लोग यहाँ पे 110 लिखेंगे, माइनस है जो कि यहाँ पे। फिर इसके बाद समेशन वाई, फिर समेशन वाई का वैल्यू लेंगे 26, इसको करेंगे होल स्क्वायर, एन के जगह क्या लिखेंगे 7। तो ये हो गया। ये सब करने के बाद हम लोग क्या करेंगे अभी 24 इंटू ट्वेंटी सिक्स कितना हो गया, इसको हम लोग कैलकुलेशन करने के बाद क्या करेंगे 7 से डिवाइड करने के बाद कितना आया आंसर 89.14, तो 96 माइनस 89.14। तो नीचे में हम लोग देखेंगे स्क्वायर करने के बाद 24 को कितना आया आंसर 576 डिवाइडेड बाय 7। फिर इसको स्क्वायर करने के बाद 26 को कितना आया 676। फिर हम लोग नीचे में देखेंगे, यहाँ पे देखिए इसको ऐसे ही रहने दिया, इसको अभी कैलकुलेशन नहीं किया, नीचे का कर लेते हैं पहले। 104 माइनस 576 को डिवाइड करेंगे 7 से तो कितना आया 82.28। फिर इसके बाद 676 को डिवाइड करेंगे 7 से तो कितना आया 96.57। फिर हम लोग नेक्स्ट स्टेप में जाएंगे, तो यहाँ पे देखिए 104 माइनस 82.28 करने के बाद कितना आया 21.72। फिर इसके बाद यहाँ पे 110 माइनस 96.57 करने के बाद कितना आया 13.43। फिर हम लोग क्या करेंगे अभी 96 माइनस 89.14 कितना आया वैल्यू 6.86 डिवाइडेड बाय ये twenty one seven, twenty one point seven two को हम लोग रूट ओवर करेंगे, कितना आया 4.66। इसके बाद फिर 13.43 को रूट ओवर करेंगे तो आंसर कितना आया 3.66। तो इसके बाद फिर नीचे हम लोग देखेंगे, ये देखिए 6.86 4.66 into 3.66 into करने के बाद कितना आया आंसर 17.05। अभी क्या करेंगे हम लोग 6.86 को 17.05 से डिवाइड करेंगे, डिवाइड करने के बाद कितना आया Correlation Coefficient का वैल्यू 0.40। तो इसमें माइनस नहीं है तो ये हो गया पॉजिटिव Correlation Coefficient का वैल्यू। ओके, तो दोस्तों मेरा वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आया है तो इसे सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। Thanks for watching my video.